हमारे साथ राज्यसभा सांसद शिव प्रताप शुक्ला जी हैं, जो इस चुनाव में बेहद व्यस्त हैं। पहले चरण से लेकर के सातवें चरण तक तमाम जिलों में जाकर के जो विधायक के प्रत्याशी हैं BJP की, उनको जिताने के लिए लगातार सभाएं कर रहे हैं। सर, एक अगर कहें तो सांसदों के लिए भी इस चुनाव में एक अग्नि परीक्षा है, क्योंकि उनको भी अपने को प्रूव करना है। तमाम जो जिलों के सांसद हैं उनके विधानसभा में, तो आपने कितनी मेहनत की और कितना आपके लिए भी ये चुनाव टफ रहा? लगातार आप काम कर रहे हैं, लगातार लोगों के बीच में जा रहे हैं, सांसदों को भी कितनी मेहनत इस बार मोदी जी करा रहे हैं?
नहीं, देखिए, इसमें हम कोई मेहनत नहीं कर रहे हैं। पार्टी हम लोगों को जहाँ काम देती है हम लोग जा कर के काम करते हैं और उसमें कोई ये नहीं है कि मोदी जी करा रहे हैं। अरे मोदी जी स्वयं प्रधानमंत्री होने के बावजूद भी जगह जगह जा कर के पांच प्रदेशों में चुनाव है, पांचों प्रदेश में वो गए हैं, तो उनके सापेक्ष अगर देखा जाए तो हम लोगों ने मेहनत क्या किया है, पार्टी ने जो दायित्व दिया है उसको पूरा किया है और बखूबी उत्तर प्रदेश में हम हैं तो उत्तर प्रदेश में सरकार बनाने की तरफ अग्रसर है।
सर, लोकसभा के जो सांसद हैं, इसके अलावा जो राज्यसभा के सांसद हैं, सभी को इस मैदान में उतारा गया चुनावी समर में। जो जिलों पे सांसद हैं उनको भी क्या BJP ने कुछ निर्देश दिया है कि उनके अंतर्गत जितनी विधानसभा है उसको जीतने के लिए, कमल खिलाने के लिए उनको पूरी तरह से लगना पड़ेगा, और किस तरह से लोग लगे हुए हैं, किस तरह से अपनी सारी विधानसभाओं को जीतने की कोशिश कर रहे हैं सांसद?
नहीं, मैं ये मान करके चलता हूँ कि जहाँ भी हमारे सांसद आते हैं विधानसभा के चुनाव में, वह स्वयं लगते हैं और उनका भी ये होता है कि क्योंकि विधायक और सांसद एक दूसरे के पूरक होते हैं, तो ऐसी स्थिति में उनका स्वयं का दायित्व तो होता है कि अगर कहीं वोट घटेगा तो असर तो उनके ऊपर भी पड़ेगा, तो वो भी अपने दायित्व से विमुख नहीं हो सकते हैं। तो सभी सांसद लगे हुए हैं और अपने अपने क्षेत्र के विधायकों को जिताने के लिए कृत संकल्प है।
सर, ये भी माना जा रहा है कि 24 के पहले ये सांसदों का सेमीफाइनल है, जिसका परफॉर्मेंस बेहतर होगा 24 में उसको उतनी ही तवज्जो दी जाएगी टिकट में। तो इसको लेकर के भी क्या कोई ऐसा सांसदों के बीच में निर्देश दिया गया है कि आपको अपना परफॉर्मेंस दिखाना होगा तभी 24 में आपको आगे कंटिन्यू पार्टी करेगी?
नहीं, ऐसा कभी नहीं होता है। देखिए, कहीं कहीं परिस्थितियां होती हैं, कहीं सांसद बहुत परिश्रम करता है लेकिन विपरीत परिस्थितियां होती है तो वहाँ चुनाव कोई हार जाता है, तो इससे उस सांसद का आकलन नहीं होता है। उस सांसद का आकलन उसके द्वारा किए गए विकास से होता है, उसके द्वारा किए गए जनता के बीच व्यवहार का होता है। यह जरूरी नहीं है कि एक सांसद अपने सभी क्षेत्र को जीता दे, यह भी जरूरी है कि समीकरण बनता है तो दूसरे क्षेत्र में भी जाकर के सांसद जो है जिता देता है। तो ये प्रश्न कोई नहीं रहता है और ये कोई सेमीफाइनल सांसद का नहीं होता है। सांसद हमारे जितने हैं सभी सक्रिय हैं, हमेशा सक्रिय रखते हैं। माननीय प्रधानमंत्री जी स्वयं उनको कोई न कोई टिप देते रहते हैं सक्रिय रहने का और वो उसका पालन करते हैं। इस चुनाव में भी सभी सांसद सक्रिय हैं।
पांच चरण के चुनाव हो चुके हैं, छठवां चरण का चुनाव कल है। क्या लगता है कि एक तरीके से कहें तो अस्सी नब्बे फीसदी चुनाव अगर कहें तो हो चुका है। कितने प्रतिशत वोटों को आपको लगता है कि BJP इस बार पूरे उसमें पा रही है और कितने सीटों की दावेदारी आप कर रहे हैं अभी तक के चुनाव को देखते हुए?
भाई, हम लोगों ने पहले भी यही कहा था, आज भी यही कह रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की 300 के पार की सरकार बनेगी, तो उसको बड़े दृढ़ता के साथ कह रहे हैं। और 10 तारीख के मतदान जो है काउंटिंग के बाद जो है फिर हम सरकार बना लेंगे, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। हम लोग ये विपक्ष चूंकि अपने में बटा हुआ है, इस नाते उसको कोई न कोई बहाना चाहिए, वो बहाना ढूंढ रहा है।
एक आखिरी सवाल सर कि अभी जो सियासत है वो व्यक्तिगत इशू पे आ गई है। अखिलेश यादव, डिम्पल यादव योगी जी के कपड़ों पे भगवा रंग पे टिप्पणी कर रहे हैं, मंदिर की बात कर रहे हैं कि मंदिर में जाएंगे कुत्ते को बिस्किट खिलाएंगे, इस तरह की चीज़ों को जो उठाया जा रहा है, क्या लगता है कि विपक्ष क्या बौखला गया है या फिर वो अति उत्साह में है, उसको लग रहा है कि वो जीत रहा है, इसकी वजह से ये सब चीज़ें बोल रहा है वो?
सबको अपनी भाषा पर संयम करना चाहिए। चुनाव का मतलब ये होता है कि भाषा के संयम को खोया ना जाए, तो इसको सबको करना चाहिए।
धन्यवाद। तो जिस तरह से हमारे साथ राज्यसभा सांसद शिव प्रताप जी बता रहे हैं कि पूरे पूर्वांचल में BJP की स्थिति तो जो सत्रह में थी उससे कहीं अच्छी होगी और साथ ही 300 प्लस की जो सीटों की बात BJP चुनाव से काफ़ी पहले से कर रही है वो उस लक्ष्य को पूरा करेगी। साथ ही सांसदों के लिए भी अगर कहें तो ये चुनाव जो उनके विधायक हैं, जहां जहां पे उनके प्रत्याशी हैं, उनको जिताने के लिए वो भी काफ़ी मेहनत कर रहे हैं, क्योंकि उनको भी अपनी परफॉर्मेंस दिखानी है और यही परफॉर्मेंस 2024 में उनके चयन का, उनके प्रत्याशिता का आधार बनेगी। वीडियो जर्नलिस्ट प्रतिपूर्ण साथ दीपक श्रीवास्तव, News State गोरखपुर।